नमस्कार, जय हिंद। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे पता कर सकते हैं कि किन किन राज्यों में RT-PCR की रिपोर्ट कंपलसरी है। और साथ ही दोस्तों, जब भी आप ट्रेवलिंग करते हैं तो जिस राज्यों में RT-PCR की रिपोर्ट कंपलसरी है वहां पे बहत्तर घंटे पहले की RT-PCR रिपोर्ट आपको दिखानी होगी। और अगर ऐसा नहीं करेंगे दोस्तों तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है, या तो दोस्तों आपको सात दिन के लिए आइसोलेशन में रखा जाएगा। क्योंकि IRCTC का एक मैसेज आया था मेरे पास, तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों मैं आज आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिससे आप पता कर सकते हैं कि किस किस राज्य के लिए RT-PCR report negative होना जरूरी है या नहीं। क्योंकि गाइस आप सबको पता ही है कि हर दिन कुछ ना कुछ अपडेट होते ही रह रहा है, हर दिन। तो इस तरीके से दोस्तों आप पता कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे चलता हूं और आपको बता देता हूं कि कहां कहां RT-PCR report compulsory है, कहां नहीं और कैसे चेक होता है। चलिए मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे चलता हूं।
तो यहाँ पे दोस्तों मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुका हूँ और मैं क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लिया और यहाँ पे दोस्तों IRCTC में सर्च कर लेता हूँ। और दोस्तों जैसे ही मैं IRCTC पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे आपके सामने दोस्तों दिख रहा होगा IRCTC की ऑफिशियल वेबसाइट दिख रही होगी www.irctc.co.in। इस पे सिंपली क्लिक कर देना है। और गाइस जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से पेज ओपन होगा। और गाइस होता क्या है, जब भी हमें अपना आईडी लॉगिन करना होता है तो हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करके नीचे अपना आईडी पासवर्ड लॉगिन करते हैं। यहाँ पे दोस्तों एक अलर्ट का इस तरीके का पेज ओपन होगा, तो आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ click here to see state wise advisory on arrivals, तो इस पे दोस्तों सिंपली क्लिक कर देना है। और जैसे ही दोस्तों आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का कुछ एक पेज ओपन होगा, इसको जूम कर लेना है। दोस्तों एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर दोस्तों मैं आपको ये बताऊंगा अभी करंट में दोस्तों किन किन राज्यों में क्या क्या स्थिति चल रही है, तो यार दोस्तों आज से तीन चार दिन बाद हो सकता है वह नई अपडेट आ जाए, नई गाइडलाइन आ जाए। तो यहाँ पे दोस्तों आप जा करके सिंपली आप अपने स्टेट को देख सकते हैं। आप जिस भी स्टेट में जाना चाहते हैं वहां के रूल्स और गाइडलाइंस को आप आसानी से देख सकते हैं, वो भी दोस्तों एकदम लेटेस्ट। तो यहाँ पर दोस्तों मैं किसी एक स्टेट को सिलेक्ट करता हूँ और उसकी गाइडलाइन देखने की कोशिश करता हूँ कि क्या अभी इस समय वहाँ की स्थिति है और क्या रूल है। तो चलिए मैं यहाँ पे कर्नाटका पे क्लिक कर देता हूँ और जैसे ही मैं दोस्तों कर्नाटका पे क्लिक करूंगा तो यहाँ दोस्तों पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए बोल रहा है, तो मैं डाउनलोड पे क्लिक कर देता हूँ। और जैसे ही दोस्तों मैं डाउनलोड पे क्लिक करूंगा तो यह पीडीएफ डाउनलोड होकर मेरे सामने खुल जाएगा। दोस्तों अगर आपका पीडीएफ नहीं डाउनलोड हो रहा है तो आपको एडोब पीडीएफ करके एक एप्लीकेशन होता है जो कि आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा। इसके बाद दोस्तों यह पीडीएफ आपके भी मोबाइल में ओपन हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों मैं इस, इसकी गाइडलाइन को देखता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। जूम करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सेकंड नंबर आपके सामने दिख रहा होगा, इसको मैं थोड़ा और जूम कर लेता हूँ। ये देखिए सेकंड नंबर का जो दिख रहा है यहाँ पे लिखा हुआ है, ये आप थर्ड या फोर्थ लाइन में देख पा रहे होंगे। तो इसकी गाइडलाइन दोस्तों यह है कि अगर पंजाब और छत्तीसगढ़ से अगर आप कर्नाटका में जा रहे हैं तो आपको RT-PCR की नेगेटिव रिपोर्ट होना जरूरी है, ऐसा दोस्तों कर्नाटका गवर्नमेंट कहती है। इस तरीके से दोस्तों जैसे मैंने एक स्टेट का आपको देख करके बताया, उसी तरीके से दोस्तों आप जिस भी स्टेट में रहते होंगे उस स्टेट का आप क्लिक करके जान सकते हैं कि किस राज्य के लिए RT की नेगेटिव रिपोर्ट जरूरी है या नहीं है।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप भी RT-PCR report check करना सीख गए होंगे कि किस राज्य के लिए कंपलसरी है, किस राज्य के लिए नहीं कंपलसरी है। यह चीज़ आप देख पाएंगे अपने मोबाइल पर ही। इसी तरह की दोस्तों रेलवे, बैंकिंग, टेक्नोलॉजी जैसे सभी वीडियो पाने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको हमेशा दोस्तों कुछ न कुछ चीज़ें सीखने को जरूर मिलती रहेंगी। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।